आप देखने हैं देज कबर 24 और वक्त है खबरों का अरीबा के संजे का जिस्पताल में भरती गुड़ विधायक नागेंदर सिंग को आज एर एम्बूलेंस की मदद से भोपा ले जाया गया है आपको बता दें कि विधायक काबीते शाहधियों से रिवा के संजे गांभी स्पताल में उपचार चल रहा था जिनकी हालत में सुधार होने के बाद अब उन्हें आगे के उपचार के लिए भोपाल ले जाया गया है दरसल गुल बिधान समस्रे भास्व विधायक नाजेंदर सिंग की अचानक से तबियत विगड़ने पर चार दिन पूर्व उन्हें संजे गांभी स्पताल में भर्ती कराया था बिधायक के भतीजे गिलीब सिंग ने बताया कि बुखार होने के कारण उन्हें उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया था जिनकी हालत में अब सुधार होने के बाद उन्हें आगे के उपचार के लिए भोपाल रिफर किया गया है जोन कोट एंगर पार जाएंगर," रजाएंग। बिधायक को नीवा से भोपाल ले जाने के लिए मुख्यमंत्री सिराज सिंग चोहान दोरा एयर एम्बूलेंस भेजी गई इसकी मदद से उन्हें आज भोपाल ले जाया गया बिधायक के साद उनकी पत्नी एवं बहु साथ में हैं जिनकी देखरेक में अब आगे का उपचार भोपाल में कराया जाएगा संजय गांधी एस्पताल में तीन चार दिन पहले उन्हें बुखार थी बुखार के बाद बुखार कम नहीं हो रही थी उन्हें संध्या गांधी एस्पताल में अडमिट कराया गया जिसमें उनकी जाच हुई और जाच सब नार्मल रहें सुगर उनका थोड़ा बढ़ा हुआ था जिसके काण से सुगर में फ्लेक्श्वेशन था कभी कम हो जा रहा था कभी ज्यादा उसके तहट ये देखा गया कि इन्हें एक अच्छी उप्चार के लिए रिवा से इन्हें सिप किया जाए भोपाल आज भोपाल के लिए उन्हें सिप किया गया है तवियत में सुधार है और जिस तरीके से डाक्टरों ने पर रिपोर्ट बतलाया है कि कोई और किसी उस पर प्राब्लम नहीं है थोड़ा सा उन्हें दो-तीन दिन से सोय नहीं थे तो वो जर्क है जिन्हें उन्हें बेचैनी होती है लेकिन वो सुधार है और जल्दी स्वस्थो करके है यहाँ डाक्टरों की सला साथ ही घर के परिवारिक सभी सदस्यों ने सुचा कि वहाँ और बहतर इन्हें आराम होगा है यहाँ थोड़ा सा सभी उनके चहेते लोग है जो मिलना भी चाहते हैं ऐसे में वो उनको जितना आराम चाहिए नहीं हो पा रहा था और डाक्टरों ने कहा कि यहाँ चुकी आपके बहुत से चहेते लोग हैं जो सब मिलना चाहते हैं जिससे हम लोगों को थोड़ी सी वो अशुधा होती है कि आपको जी रेलाक्स होना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है तो हम लोगों ने भी इने लिया कि भोपाल इने सिप्ट किया जाए और वो स्वस्थ हैं थोड़ी से उन्हें बेचैनी महसूस हो रही थी वो सुगर के कान और सुगर भी अब नार्माल है मुखमंत्री जी परसों ही बात हुई थी मुखमंत्री जी अभी इस्टेट प्लेन भेजा गया था जिसी उसी के ताहत वो आज भोपाल सिप्ट कर रहे हैं और मुखमंत्री जी ने पूरा हाल चाल रोजाना लेते रहे कैसे डाक्टों से भी यहां की जी लाधिकारी कलेक्टर रिवा से भी और हर तरीके से घर के परिवार के सदस्यों से भी उन्होंने हमेशा संपर्क में बने रहे और हर तरीके से सोचते हैं